हेलो किड्स, आज मैं आपको बेटा बताने वाली हूँ ABSOLUTE VALUE के बारे में। ABSOLUTE VALUE और मोड एक ही चीज़ होती है इन, और ये बात हमेशा याद रखना, ABSOLUTE VALUE हमेशा कैसी होती है, पॉजिटिव होती है। यानी कि इससे हम इसको क्या करते हैं, इसका सिंबल क्या होता है, ये होता है, इस सिंबल से हम इसको शो करते हैं। ऐसे दो, ऐसे दो साइन होते हैं, इनको ऐसे खड़ा कर दिया जाए इक्वल में, तो ये किसका साइन हो गया, ABSOLUTE VALUE का साइन हो गया, इस टाइप से ऐसे दूर दूर, ठीक है। तो अब इसको हम देखेंगे, जैसे कोई माइनस की डिजिट है, माइनस आर है, और इसकी हमें ABSOLUTE VALUE फाइंड आउट करनी है, तो माइनस किसमें बदल जाता है, प्लस में, और आर यूँ का यूँ रहेगा। यानी कि कोई माइनस की डिजिट अगर मोड के अंदर है तो वो किसकी होके बाहर निकलेगी, प्लस की। अब मैंने कोई एग्जाम्पल ले लिया, माइनस थ्री, मोड माइनस थ्री की वैल्यू क्या हो जाएगी, प्लस थ्री, यानी कि जो माइनस है वो किसमें बदल जाएगा, प्लस में बदल जाएगा। अब हम बात करते हैं मोड प्लस फोर की वैल्यू क्या होगी, तो ध्यान रखना प्लस, अगर कोई प्लस की डिजिट मोड के अंदर जाती है तो वो हमेशा प्लस की होके बाहर निकलती है, यानी कि प्लस का क्या रहता है, प्लस रहता है, और माइनस किसमें बदल जाता है, प्लस में बदल जाता है। मैंने कोई एग्जाम्पल लिया है, mod minus eight plus mod minus two minus one plus mod minus one, तो माइनस मोड एट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एट हो जाएगी। और माइनस टू माइनस वन को कैसे सोल्व करेंगे, देखो मैं इसको एक बार सोल्व करके बता देती हूँ। हमारा क्वेश्चन था मोड माइनस एट, तो याद रखना मोड माइनस एट की वैल्यू क्या हो जाएगी, प्लस एट, ठीक है। एक हमारा माइनस वन है मोड, क्या है, मोड माइनस वन है, तो माइनस वन की वैल्यू क्या हो जाएगी, माइनस का क्या हो जाएगा, प्लस, और वैल्यू क्या हो जाएगी, वन। माइनस वन की या फिर माइनस वन मोड की वैल्यू क्या हो जाएगी, प्लस वन। अब हमारा क्वेश्चन क्या है, माइनस, अ, टू और माइनस वन है, तो आपको पता है कि माइनस की कोई भी डिजिट ऐड होती है तो क्या आती हैं, माइनस टू माइनस वन क्या हो जाएगा, माइनस का थ्री हो जाएगा। तो मैं आगे इसका कैलकुलेशन कर रही हूँ, माइनस टू माइनस वन कितना हो गया, माइनस का थ्री, और माइनस थ्री की mode VALUE क्या हो जाएगी, माइनस का क्या हो जाएगा, प्लस, और थ्री का क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। समझ आई। और इससे हम इसको शाइन, ऐसे सिंबल को, ये इसका सिंबल होता है, ये मोड कहलाता है या फिर इसी को ABSOLUTE बोलते हैं। ठीक है, ये बात फिर याद रखना कि जो कोई भी माइनस की डिजिट अगर मोड के अंदर जाती है तो उसका साइन बदल के माइनस से क्या हो जाएगा, प्लस। और अगर कोई प्लस की डिजिट मोड के अंदर जाती है या फिर तो वो क्या रहेगा, प्लस ही रहेगा। अब जैसे मैं एक एग्जांपल फिर बता देती हूँ। अच्छा, एक चीज़ और ये भी याद रखना, अगर आप इनकी mode value निकालते हो जिनके कोई साइन नहीं होता, इन डिजिट के कोई साइन नहीं होता, हम काउंटिंग पढ़ते थे तो उनके हमेशा कौन सा साइन माना जाता है, प्लस का साइन लेंगे हम। ठीक है, किसका साइन लेंगे, प्लस का। एक काफ़ी बच्चे पूछते हैं जो ज़ीरो है, ज़ीरो वो प्लस का होता है कि माइनस का, तो ज़ीरो ना तो नेगेटिव होता है और ना ही पॉजिटिव, आप इतना याद रखना। ज़ीरो जो है, हम ज़ीरो की बात कर रहे हैं, वो ना पॉजिटिव होता है ना नेगेटिव होता है। ठीक है, फिर एक बार मैं बता देती हूँ हमने क्या पढ़ा। कोई भी माइनस की डिजिट, ठीक है, कोई भी माइनस की डिजिट अगर माइनस सिक्स की ABSOLUTE VALUE निकालते हैं या फिर मोड निकालते हैं तो माइनस का क्या हो जाएगा, प्लस, और सिक्स का क्या हो जाएगा, सिक्स। अगर मैं निकालती हूँ माइनस फोर की तो क्या हो जाएगी ABSOLUTE VALUE, माइनस का क्या हो जाएगा, प्लस, और फोर का क्या हो जाएगा, फोर। अब मैं कोई प्लस की ABSOLUTE VALUE निकालती हूँ, प्लस की डिजिट की, तो प्लस का थ्री है तो इसकी ABSOLUTE VALUE क्या हो जाएगी, प्लस की थ्री हो जाएगी। याद रखना, अगर कोई माइनस की डिजिट मोड के अंदर है तो वो बाहर किसकी होके निकलेगी, प्लस की, लाइक ये रहा। अगर कोई माइनस की डिजिट मोड के अंदर है तो प्लस की हो जाएगी, अगर कोई प्लस की डिजिट है मोड के अंदर तो प्लस ही रहेगा, प्लस है तो प्लस रहेगा, माइनस है तो साइन बदल जाएगा, किसमें, प्लस में बदल जाएगा। Thank you, like share and subscribe.